हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल मीनूस किचन आर्ट संड ब्लॉग में फ्रेंड्स आप सभी को नवरात्री के धेरों शुब कामना है और इसी नवरात्री में मैं आप लोग के लिए लाई हूँ बहुत ही फ्रेश और हेल्दी रेसिपी मगा फ्रेंड्स स्टार्ट करने से पहले यदि आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट्स कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना तो तरीके से म्लबनावा कमादने कासे रित करने के भी पाद यह ब तो भी नहीं नहीं होगा हुटाफट से बनने वALी जिस्प तो बन करते हम साबूदामे का हल्वा तो फ्रेंट्स ये रेसिपी बहुत टेस्टी है और सारे दिन आपको चुस्ती फूर्ती से भर के रख देगी तो यहां पर दोस्तों मैंने ले लिया है साबु दाना आधा किलो का जिसका पैकेट मैप कट कर रही हूं और एक ले लिया है बड़ा बर्ता जिसके लिए मैं इसम से साबु दान के खिचड़ी भी बनाने वाली हो और इसी में से निकाल दूंगी मैं खलवे के लिए थोड़ा सा एक कटोडी जितना साबु दाना है तो फ्रेंट्स चलिए यह तो मैंने डाल दिया है अब इस साबु दान को हम धुएंगे मगा आपको बता दू फ्रेंट्स अब इस दर मैं देखिए इसको पानी से अच्छे तरह से दो तीन बार दोलूंगी मगर फ्रेंट्स इतना अच्छा था कि बहुत बिल्कुल पानी साफ ही निकला थोड़ा सा बहुत तो स्टार्च होता ही है तो फ्रेंट्स मैं इसको अच्छे से हाथ से मसल के धो दिया हू अब इस पानी को मैं थोड़ा सा निकाल दोंगी आपको बताती हूँ कितना पानी लेना है यह निकाल दिया है पानी फ्रेंट्स उतना ही लेना है जितना हमारा सावुदाना जो अच्छी तरीके से भीग जाए तो फ्रेंट्स अब मैंने इसको चार-पांच घंटे बाद भ काजू और यह कुछ मने काजू बजाम के तुकड़े तोर रही हैं फ्रेंट्स फिस्ता में अगर वो नमक वाला था तो नमक वाला पिस्ता आप ना ले गल्किले ना करें और यह देखे फ्रेंट्स अब एर सारी सामगरियां पर तय्या है तो अब प्रण सबसे पहले यहां पे एक पैन ले लेंगे अब पैन में डाल देंगे हम दो चम्मत जितना देसी घी अब इसमें मैं डाल दूंगी जो कुछ बदाम की गिरी और काजू थे उनको इसमें डाल दूंगी और फ्रेंट्स गैस को स्लो करते हुए हम इसको इस तरीके से गोल्डर ब्राउन होने तक सेख लेंगे पटापट से जल्दी से हो जाएंगे इन देखे फ्रेंट्स हो गए है अब हम ले लेंगे किश्मिष और इसके लिए गया स्टों रखेगे क्योंकि फट अवट से हो जाती है घी भी मेरा कर दू unto इner Theा दो है कि निकाल लिया हैस्ट है मैंने इसको अलग सही तो अब भम इसे घी में डाल देंगे हमारे जो प्रेंस यह हल्वा दो जनों के लिए परियाप्त है यदि आप इसके साथ कुछ नहीं खा रहे हैं तो यह आपके लिए बिल्कुल सही है आपको सारे दिन एनर्जी से भरपूर रखता है और यह हैल्दी भी बहुत है तो इस तरीके से हम इसको चलाते जाएंगे फ्रेंट्स हमारा सावदाना गल तो गया है लेकि इसको हम तब तक चलाएंगे जब तक हमारे ट्रांस्परेंट नहीं हो जाता है और ध्यान रखें कि गैस हमारी हमें इस टाइम स्लोही होनी चाहिए ükरते डेखिएं त्रय के से यह अड़के एपने अपने थोड़ा थोड़ा चूट में लगया है इसका मतलब वह मतल्य है कि हमारा जो प्रंफ न तो डाना है वो अच्छे से पक गया है इसमें से भीनी भीनी खुशस्बु भी आने लग गहा हैнок जो लग गया है इसको आप खुरच खुरच के भी निकाल लें तो अब इस तरीके की कंडिशन होने के बाद अब हम इसको आगे करेंगे और इसको चलाते हुए अब हम इसमें डाल देंगे आधा कब इतना दूद प्रेंस यदि आप दूद नहीं लेना चाहते हैं तो आप पा करेंशन तो प्रूच बंगोर तो भी आप ले सकते हैं जिससे की अच्छा सारंग भी आज है आप पीला ओरेंज लाल कोई साभी कलर लेखे इसे बना सकते हैं मैं तो lava क्याम कर सकते हैं में क्या प्रूर हाग हो तक हो सकता है तो प्रेंड поговорc जो होता है पहुत कम यूज़ करती हूं ताकि वो जो है सब खाते हैं तो नुकसाद ना करें कभी कबार चल जाता है तो आप केसर भी ले सकते हैं और दूद के जगे आप पानी का इस्तिमाल भी कर सकते हैं तो यह देखिए फ्रेंच चलाते चलाते हमारा दूद पूरा सूख गया है अब हम इस जे शुक्त पॉरफेक्ट चीनी थी स्पैप हें अब हम इसको अच्छी तरसे सिस मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद प्रंस हम इसमें डाल देंगे ड्राइफ रोट्स और यह मने इलाइची बी मिचल दी ती 77 फारद मिने इसको कूट लिया था और यह देखिए अब हम सा तो देखे फ्रेंड्स मेरे मिक्स करने के बाद कितना अच्छा है अब लुक आ गया है और आप मुझे जरूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लग रही है और फ्रेंड्स आप इसे जरूर बना के ट्राइए यह बहुत टेस्टी रहता है बहुत बढ़िया रहता है तो आप इसको जली से बनाइए और यदि आपको बहुत पसंद आ रहे तो आप भी इसे शेर कीजिए जिन जिन को व्रत है वह 100% इसे बनाएंगे और खुश हो जाएंगे और बहुत थेस्टी भी है बच्चे बुड़े सब को पसंद आएगा और फ्रेंट्स उपर से घी डाल आईए आप भी बनाईए और बहुत सारा एंजॉय कीजिए नवरात्री में माता रानी आप सब को खुब आशिरवाद दे यही मेरी इच्छा है शुब इच्छा है मिलते हैं फ्रेंड्स हम एक नेक्स्ट वीडियो में आपके भी कोई दूसरी रिक्वेस्ट वेजिटेजियन जुड़ी हुई तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं थैंक्स वर वाचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक की वीज बाए टेक्यार